Hello friends, आप सभी लोगों का आइकॉनिक टेक्नो Tech news का नया एपिसोड में स्वागत है। तो बिना कोई वक्त का बाय चलिए शुरू करते हैं आज का tech news. News number one, पहला है Redmi 9 power, जिस फ़ोन 18 दिसंबर को इंडिया में लॉन्च हुआ था और 12 दिसंबर को सेल शुरू हुआ था। लेकिन ये फ़ोन उस दिन सिर्फ 30 सेकंड के अंदर ही पूरा स्टॉक को खाली कर दिया था। मतलब लोग इतने ज़्यादा इस फ़ोन को सेल किए थे कि इस फ़ोन 30 सेकंड के अंदर ही आउट ऑफ स्टॉक हो गया था। स्वामी का जो इंडियन मैनेजमेंट है वहाँ का डायरेक्टर मोनू कुमार ने ट्वीट के कर कहा है कि नेक्स्ट जो सेल आने वाला है वो 29 दिसंबर को है। आप लोग चाहे तो इस ट्वीट को देख सकते हैं, मैंने दिया है। न्यूज़ नंबर टू, josh, जो कि टिकटॉक के बदले में इंडिया में एक देसी टिकटॉक होकर आया था, उसकी तरफ से है। उसमें Google और Microsoft इन्वेस्ट कर रहा है, क्योंकि टिकटॉक का बैन होने के बाद आत्मनिर्भर भारत जो प्रकल्प चालू हुआ था उसमें इस josh नाम का देसी टिकटॉक आया था, जो कि एक शॉर्ट प्लेटफॉर्म है। वहाँ पे इस Google और Microsoft ने मिलकर एक इन्वेस्ट किया है। josh जो है इसका जो सेंटर है, हेडक्वार्टर, वो बेंगलुरु में है और इस बेंगलुरु का इस संस्था का नाम है फार्स इकोवेशन। इसमें जो इन्वेस्ट किया है Google और Microsoft मिलकर वो है 100 मिलियन, मतलब 10 करोड़ रुपए इन लोगों ने इन्वेस्ट किया है। और इसकी वजह से इस जो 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 ऐप है इसका जो अभी मार्केट में वैल्यू है वो है 100 करोड़। तो आप लोग समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा इसका वैल्यू बढ़ चुका है। न्यूज़ नंबर थ्री, इस बार न्यूज़ आ रहा है WhatsApp उसका एक नया अपडेट आने वाला है। तो इस अपडेट के बारे में जो कहना है वो है, आप लोगों को ना चाहते हुए भी आप लोगों के दोस्त या कोई भी आप लोगों को बहुत सारा ग्रुप्स में ऐड कर देता है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा मैसेज आ जाता है, जिसकी वजह से आपका जो मैसेज इम्पोर्टेंट है वो आप लोग आपके पास नहीं आता है। तो इसके वजह से आप लोग को बहुत बार आपका जो इम्पोर्टेंट मैसेज है उसको मिस कर जाते हैं और बहुत ही प्रॉब्लम हो जाता है। तो इस बार WhatsApp ने एक किया है कि अगर आप एक ग्रुप को म्यूट करते हैं तो पिछले बार आप म्यूट करते हैं तो आपको एक हफ्ता या फिर एक साल या फिर आठ घंटों के लिए आप उस ग्रुप को म्यूट कर रख सकते हैं। लेकिन इस बार ये अपडेट में ये हो जाएगा, ऑलवेज एक ऑप्शन आ जाएगा, जिसकी वजह से आप उस ग्रुप को कभी भी अनम्यूट नहीं होगा, क्योंकि ऑलवेज में वो जितना दिन वो ग्रुप टिके रहेगा उतना दिन तक ये ग्रुप अनम्यूट ही रहेगा। लास्ट न्यूज़ बताने के पहले प्लीज़ इस चैनल को subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। और अगर आप लोगों को डेली Tech news जानना है तो मेरा इंस्टाग्राम और Facebook पेज को आप लोग फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए लास्ट और आखिरी न्यूज़ में जाते हैं। न्यूज़ नंबर फोर, कुछ दिन पहले ही oppo Reno 5 Pro जो कि चाइना में लॉन्च हुआ था, उसके कुछ दिन बाद ही Oppo Reno 5 Pro Plus China में लॉन्च होगा अब ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर को। और आप लोगों को अगर Oppo Reno 5 Pro का डिटेल्स जानना है तो इसके लिए मैंने वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग चेक कर सकते हैं। तो अगर हम लोग इस Oppo Reno 5 Pro Plus का मेन फीचर्स चेक करने जाए तो इसका मेन फीचर्स में इसका कैमरा ही आता है, जिसमें रेयर कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और इसमें Sony I M X seven double six lens लगाया गया है, इसका ही मेन है। और इसका बैटरी का भी मेन फीचर्स दिया गया है 4500 एम एच का और 65 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्टर। और अगर हम लोग इसका डिस्प्ले की बात करने जाए तो 6.55 इंचेस का AMOLED display full H D plus है, बहुत ही अच्छा। और रैम ट्वेल्व जी बी दिया है, स्टोरेज दो सौ छप्पन जी बी का है, ये भी बहुत ही अच्छा है। और प्रोसेसर की बात की जाए तो eight six five S O C Snapdragon का प्रोसेसर दिया गया है। रियर कैमरा का बात की जाए तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, जिसके साथ में वो Sony I M X seven double six lens दिया गया है। इसके साथ में है 13 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस और 16 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा। और सेल्फी कैमरा का बात की जाए तो 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।